खेकड़ा थाना क्षेत्र में लगातार गोकशी की घटनाओं को अंजाम दिया जा रहा है और पुलिस हाथ पर हाथ रख के बैठी है। शनिवार सुबह क्षेत्र के फिरोजपुर गांव के जंगल में बदमाशों ने गोकशी की घटना को अंजाम देकर उसके अवशेष खेत में छोड़ दिए थे। इस घटना को लेकर ग्रामीणों में काफी गुस्सा पनप गया, लेकिन प्रभारी निरीक्षक राजकुमार शर्मा ने दो दिन के अंदर घटना का खुलासा करने का आश्वासन देकर ग्रामीणों को हंगामा करने से रोक लिया। इस घटना के दूसरे दिन पुलिस अभी पहली घटना में शामिल लोगों का पता लगा भी नहीं सकी थी कि एक बार फिर बदमाशों ने मंसूरी गांव के पास जेवीजी कॉलोनी के जंगल में गोकशी की घटना को अंजाम दे दिया। लेकिन इस बार गोकशी के बाद मांस से लदी वैगनार कार एक दिन पहले हुई बारिश के कारण कीचड़ में फंस गई। अभी वे उसे निकालने का प्रयास कर ही रहे थे कि उधर ग्रामीण पहुंच गए। सुनसान इलाके में खड़ी कार को देखकर ग्रामीणों को शक हुआ तो वे कार की ओर दौड़े। इस पर बदमाश मांस से लदी गाड़ी को वहीं जंगल में छोड़कर भाग निकले। उनको भागते देख जब ग्रामीणों ने गाड़ी में झांका तो वहां दो गौवंश मृत अवस्था में लदे मिले। आक्रोशित ग्रामीणों ने चौराहे पे वैगनार कार को लाकर मांस से लदी गाड़ी में तोड़फोड़ करना शुरू कर दिया। साथ ही सात बजे हाईवे पर जाम लगा दिया। जाम की सूचना पर पहुंची पुलिस को देखकर ग्रामीणों को गुस्सा आ गया और वे और भी भड़क गए। उन्होंने पुलिस के खिलाफ नारेबाजी शुरू कर पुलिस के अनुरोध पर जाम खोलने से इनकार कर दिया। गौकशी की घटना के विरोध में ग्रामीणों के जाम लगाए जाने की सूचना मिलते ही सीओ खेकड़ा दिलीप सिंह व सीओ बागपत के नेतृत्व में भारी संख्या में पुलिस बल तत्काल मौके पर पहुंची। उन्होंने ग्रामीणों को समझाते हुए मांस से लदी गाड़ी को अपने कब्जे में ले लिया। बाद में एसएसपी बागपत अजय कुमार ने मौके पर पहुंचकर ग्रामीणों को दो दिन में घटना के आरोपियों को पकड़ने जाने का आश्वासन दिया। तब जाकर दो घंटे बाद तकरीबन नौ बजे ग्रामीण जाम हटाने पर राजी हुए।
ताज़ा और रोचक खबरों के लिए यूं ही जुड़े रहें हमारे साथ और हाँ, हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें। नीचे दिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें।